ये जिंदगी हंसी है इससे प्यार करो, ये जिंदगी हंसी है इससे प्यार करो, अभी है रात तो सुबह का इंतजार करो, मेहनत करोगे तो वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, रब पर रखो भरोसा और वक्त का इंतजार करो। नमस्कार दोस्तों, मैं Uday Singh maths guru Uday sir YouTube channel पे आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं UPTGT PGT मैथमेटिक्स के अंतर्गत अग्निपथ टेस्ट सीरीज का ATS-11 का पार्ट 4, जिसमें क्वेश्चन नंबर 76 से लेकर 100 तक के प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है। चलिएगा शुरुआत करते हैं आज के इस बेहतरीन सेशन का। क्वेश्चन नंबर 76 आपके सामने कह रहा है इफ ए इक्वल टू ये दिया गया है और हमसे कह रहा है कि सिमेट्रिक है, तो देन वैल्यू निकालनी है हमको थ्री एक्स प्लस वाई की, है ना। तो भाई हमें पता है ना कि फॉर सिमेट्रिक कोई भी आव्यूह है, मान लीजिए कोई भी मैट्रिक्स है, वो क्या है, सिमेट्रिक है, है ना, सममित है। तो आपको पता होना चाहिए कि फॉर सिमेट्री जब भी कोई दो आव्यूह क्या होंगे, सिमेट्रिक होंगे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स होंगे, तो ए और ए डैश क्या होंगे, इक्वल होंगे। ए डैश मतलब कि उसका ट्रांसपोज और वो मैट्रिक्स दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। और स्क्यू कब होता है, क्यू सिमेट्रिक कब होता है, क्यू सिमेट्रिक क्या होगा, अगर A dash is equal to A हो जाए तो ए और ए डैश दोनों बराबर होंगे। तो चलिए ये ए रख लिया जाए यहाँ पे, ये हो जाएगा 1 और ये हो जाएगा थ्री प्लस एक्स, ये यहाँ पे 2 लिखा है, ये वन माइनस एक्स है, ये 2 है, और यहाँ पे ये है हमारे पास y plus one, y plus one, ये है 2 और ये है फाइव माइनस वाई और ये है 3। अच्छा, इक्वल टू वाई डैश, तो वाई डैश का मतलब transpose mat A dash, transpose matrix कर दिया जाए भाई। क्या करते हैं, रो को कॉलम, कॉलम को रो बना देते हैं, तो पहली रो को पहला कॉलम बना दीजिए 1, ये आ गया थ्री प्लस एक्स और ये 2। दूसरी रो को दूसरा कॉलम बना दिया जाए, ये आ जाएगा वन माइनस एक्स और ये 2 हो जाएगा, ये वाई प्लस वन हो जाएगा। अगला ये हो जाएगा 2 और ये हो जाएगा फाइव माइनस वाई और ये हो जाएगा 3 हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए ये दोनों इक्वल मैट्रिक्स हैं, दोनों समान आव्यूह हैं। हमको पता है कि अगर दो आव्यूह समान होते हैं, दो आव्यूह समान होते हैं तो उनके करस्पॉन्डेंस जो एलिमेंट होते हैं वो इक्वल होते हैं। जैसे जो एलिमेंट यहाँ है वो इसके बराबर होगा, ये वाला इसके बराबर होगा, ये वाला इसके बराबर होगा, है ना। तो भाई यहाँ पे पहली बात तो ये कि यहाँ पे हो जाएगा three plus x is equal to अपने संगत एलिमेंट, संगत अवयव वन माइनस एक्स के बराबर हो जाएगा। एक्स को एक तरफ लाएंगे, टू एक्स आ जाएगा और ये हो जाएगा वन माइनस का थ्री, यानी कि टू एक्स बराबर आ जाएगा माइनस टू एक्स बराबर कितना आ जाएगा, माइनस का 1। चलिए एक्स का वैल्यू वन माइनस का 1 मिल गया, वाई को देख लिया जाए। देखिए ये वाला एलिमेंट भी इसी तरह से दोनों बराबर होंगे, है ना, ये y प्लस वन, तो ये हो जाएगा हमारे पास y प्लस वन इक्वल टू कितना, फाइव माइनस वाई, वाई को इधर ले आइए तो टू वाई हो जाएगा, 1 को उधर कर दीजिए तो 4 हो जाएगा, तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा भाई, 2 आ जाएगा। x का वैल्यू माइनस वन आ गया और y का वैल्यू 2 आ गया। इन्हें उठा के रख दिया जाए कहां पे, जो वैल्यू हमको निकालनी है, हमको वैल्यू क्या निकालनी है, कह रहा था कि देन आपको वैल्यू फाइंड करनी है किसकी, थ्री एक्स प्लस वाई की, तो हम रखेंगे यहाँ पे थ्री एक्स की जगह पे रखेंगे भाई माइनस का वन और वाई की जगह पे रखेंगे टू, तो कितना हो जाएगा माइनस का थ्री प्लस टू, सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस का वन आएगा, यानी कि सेवेंटी सिक्स में सी वाला जो ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिएगा देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन। देखिए सेवेंटी सेवन में उसने क्या कहा है कि जीरो थ्री एक हमको मैट्रिक्स दिया गया है, पूछा गया है कि सिमेट्रिक है या क्यू सिमेट्री मैट्रिक्स है या हर्मिशन है या क्यू हर्मिशन है। तो देखिए हर्मिशन होने के लिए कंडीशन क्या होती है वो समझ लीजिए कि भाई अगर हमारे पास कोई एक मैट्रिक्स दिया है वो हर्मिशन होगा, हम क्या करेंगे उसका कॉम्प्लेक्स वाला मैट्रिक्स निकाल लेंगे, है ना। कॉम्प्लेक्स मतलब क्या करेंगे, उसका कॉन्जुगेट वाला मैट्रिक्स निकाल लेंगे, यानी कि जहां पे आई होगा वहां माइनस आई रख देंगे, रख दिया। और उसके बाद अगर उसका जो ट्रांसपोज है अगर ए के बराबर आएगा, ठीक है, क्या हो जाए भाई, अगर वो क्या हो क्यू क्यू हर्मिशन हो जाएगा कब, अगर इसका ट्रांसपोज जो है वो माइनस के ए के बराबर आ जाए, है ना, तो वो हो जाएगा क्यू हर्मिशन मैट्रिक्स हो जाएगा, है ना। अब देखिएगा यहां पे पहले करके देखते हैं, यहां पे क्यू वाली कंडीशन नहीं बनेगी, आप नॉर्मल देखिएगा ए, ए ये दिया गया है, ए मान लेते हैं यही दिया गया है ए, हम इसका ट्रांसपोज मैट्रिक्स निकाल रहे हैं, ए की पावर टी निकाल रहे हैं, ए की पावर टी, ए की पावर टी, ए का ट्रांसपोज है ना, ट्रांसपोज ऑफ ए। तो देखिएगा हम करेंगे क्या भाई, पहली रो को पहला कॉलम बना दिया जाएगा जीरो थ्री और ये हो जाएगा फाइव प्लस टू आई, दूसरी वाली रो को दूसरा कॉलम बना दिया जाएगा माइनस का तीन जीरो और ये नाइन, और इसके बाद ये आ जाएगा माइनस का पाँच माइनस टू आई माइनस का नाइन और ये ज़ीरो, ठीक है, हो गया ये। इसके बाद माइनस कॉमन लिया जा सकता है, ले लीजिए माइनस कॉमन, तो भाई जो प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा, जो माइनस का है वो प्लस का हो जाएगा, तो ये जीरो हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा और ये हो जाएगा फाइव प्लस टू आई, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का थ्री, ये जीरो हो जाएगा और ये नाइन हो जाएगा, ये माइनस का फाइव माइनस का टू आई माइनस का नाइन और ये जीरो हो जाएगा। अब हम देख रहे हैं कि एकदम सेम डिट्टो ए आ गया है, देखो यहाँ पे ए आ गया है, तो ये माइनस का ए आ जाएगा, और अगर ए की पावर टी बराबर माइनस का ए आ चुका है, इसका मतलब क्या है, ये ये मामला जो है वो क्यू सिमेट्रिक का है, है ना, किसका है ये, क्यू सिमेट्रिक विषम सममित आव्यूह है, क्यू सिमेट्रिक विषम सममित आव्यूह है, है ना, विषम सममित आव्यूह है। कब, जब ट्रांसपोज मैट्रिक्स किसके बराबर हो जाए, किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज मैट्रिक्स जो है बराबर हो जाए माइनस के ए के, है ना, तो क्या होता है क्यू सिमेट्रिक होगा। और अगर क्या होगा भाई, हम उसका कॉन्जुगेट वाला मैट्रिक्स निकालें, कॉन्जुगेट का मैट्रिक्स का उसका ट्रांसपोज निकालें और अगर माइनस ए के बराबर आ जाए तो फिर वो क्यू हर्मिशन होता है, है ना, अगर ए के बराबर आएगा तो फिर हर्मिशन हो जाएगा। चलेगा साहब, तो यानी कि 77 में बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलेगा, 78 कह रहा है कि ये एक ए दिया गया है, हमको गिवन है और हमसे पूछा है कि देन ए इज, तो देखिएगा निलपोटेंट कब होगा, ये सारी चीजें देखेंगे। तो मैं आपको एक बार थोड़ा सा बता देता हूं शॉर्ट में, है ना, समझ लेते हैं पहले। मान लीजिए कि हमको कोई भी मैट्रिक्स दिया गया है, देखिएगा हम सारी कंडीशंस आपको लिख रहे हैं। सिमेट्रिक कंडीशन कब होती है, वो सिमेट्रिक होगा, आप लिख लीजिएगा, मैं इसे बोलता जा रहा हूं, ठीक है। सिमेट्रिक होगा कब, पहली कंडीशन सिमेट्रिक होगा अगर क्या होगा, ए डैश बराबर ए हो तो वो सिमेट्रिक होगा। दूसरा, अगर ए डैश जो है वो बराबर आ जाए माइनस के ए के, तो ये हमारा होता है क्यू सिमेट्रिक। तीसरी कंडीशन में क्या होगा, तीसरी कंडीशन में क्या होता है, हर्मिशन मैट्रिक्स कब होगा वो, अगर मान लीजिए कि हम जो डिटर्मिनेंट सॉरी जो हमें मैट्रिक्स दी गई है उस मैट्रिक्स का हम क्या करें, कॉन्जुगेट का मैट्रिक्स बना लें, कॉन्जुगेट के बाद हम क्या करें, उसका ट्रांसपोज मैट्रिक्स बना लें, और वो अगर ए के बराबर आ जाए तो इस कंडीशन में क्या होगा, हर्मिशन मैट्रिक्स होता है। ये कौन सी कंडीशन है, ये हर्मिशन मैट्रिक्स की कंडीशन है, है ना, हर्मिशन की कंडीशन है। और अगर सेम हम क्या करें, वही सेम काम करें, जहां जहां आई है वहां माइनस I put कर दें, यानी कि उसका कॉन्जुगेट मैट्रिक्स निकाल दें, कॉन्जुगेट मैट्रिक्स निकालने के बाद उसका ट्रांसपोज निकाल दें, और अगर वो माइनस ए के बराबर आ जाए तो वो क्यू हर्मिशन होगा, है ना। वो क्या होगा भाई, इस कंडीशन में वो क्यू हर्मिशन मैट्रिक्स कहलाएगा। अच्छा, इसके बाद अब हम बात कर रहे हैं, अगर मान लीजिए कुछ ऐसा आ जाए कि ए की पावर के इज इक्वल टू आ जाए किसके, ए के, ठीक है। ए की पावर के मतलब ए वन स्क्वायर हो सकता है, ए की पावर थ्री हो सकता है, ए की पावर फोर की वैल्यू अगर ए के बराबर आ जाए तो इसे हम आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बोलते हैं, है ना। क्या बोलेंगे इसे हम, आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। अच्छा, इसके बाद मान लीजिए कि कभी ऐसा हो जाए क्या, अगर हम निकालें ए की का पावर के और उसका मान जीरो आ जाए तो इसे बोलते हैं निलपोटेंट मैट्रिक्स, है ना। इसे क्या बोलेंगे, निलपोटेंट मैट्रिक्स। और सिंगुलर मैट्रिक्स कब होता है, किसी मैट्रिक्स का अगर डिटर्मिनेंट जीरो आ जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलेंगे सिंगुलर मैट्रिक्स। और अगर किसी मैट्रिक्स का determinant does not equal to zero आ जाए तो उसे हम बोलेंगे नॉन सिंगुलर, है ना। क्या बोलेंगे, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। अच्छा, इसके बाद अगर मान लीजिए कोई मैट्रिक्स में आप ए ए डैश करें, है ना, ए लें और ट्रांसपोज मैट्रिक्स ले लें उसी का और दोनों का मल्टीप्लाई करें और आपको अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाए, ये बन जाए, आई बन जाए, तो इसका मतलब क्या है कि वो आर्थोगोनल मैट्रिक्स है। इस कंडीशन में क्या होगा, वो आर्थोगोनल मैट्रिक्स होगा, आर्थोगोनल मैट्रिक्स होगा। ठीक है, चलिएगा तो शुरुआत करते हैं। सारी चीजें हमने देख लिया है।
हाँ ये क्वेश्चन देखते हैं भाई, ये ए गिवन है हमारे सामने है, हमको क्या करना है भाई, निलपोटेंट मैट्रिक्स देखना है कि है कि नहीं, ठीक है देखते हैं। तो मैंने क्या बताया कि निलपोटेंट मैट्रिक्स की कंडीशन क्या है भाई, उस नॉन सिंगुलर की भी डिटर्मिनेंट भी चेक किया जा सकता है, तो हम पहला वाला ऑप्शन निलपोटेंट चेक कर रहे हैं, एक ही होगा इनमें से, इतना तो कंफर्म है, है ना। चलिए हम निकालते हैं A into A, A square निकाला जाए, ए स्क्वायर निकाला जाए तो ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा थ्री, उसके बाद ये फाइव हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा, ये माइनस का टू है, माइनस का वन है, माइनस का थ्री है। अच्छा इसी यही से मल्टीप्लाई करना है, ए इंटू ए स्क्वायर निकल के आएगा one one three five two six minus two minus का वन माइनस का थ्री, मल्टीप्लाई किया जाए। अच्छा अब देखिएगा कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे भाई, हमको पता है पहला वाला कॉलम पहली वाली रो के साथ मल्टीप्लाई होगा, one plus five minus six, one plus five minus six का मतलब ये हो गया भाई जीरो। फिर इधर देखो इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा वन टू थ्री माइनस, यानी कि ये भी जीरो आ जाएगा। इस तरह से ये कितना हो जाएगा three plus six minus nine, और ये भी एलिमेंट क्या आ जाएगा जीरो आ जाएगा। अगला करेंगे मल्टीप्लाई, फिर से मल्टीप्लाई करेंगे, अगला मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री नाइन आएगा, और अगला मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, यानी कि अब ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, देखो माइनस का दो माइनस का पाँच और प्लस का छः है ना, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पे माइनस का एक आ जाएगा, माइनस का एक माइनस का एक और यहाँ आएगा ये माइनस का तीन। अब हमको ए क्यूब भी निकाल देना है, लगे हाथ ए क्यूब निकालिए, ये ए स्क्वायर हमको पता है कि ए इंटू ए स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हमने A, A square into A हो जाएगा, तो इसे लिख लिया जाए, ए लिख लिया जाए one one three five two six minus two minus one minus का थ्री। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं भाई, मल्टीप्लाई करेंगे तो अब सिंपल सी बात है कि भाई यहाँ पे किसी का भी मल्टीप्लाई होगा, ये वाला एलिमेंट तो हमारा क्या आएगा जीरो आ जाएगा, है ना। पहला वाला देखो सबका मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, फिर इसका मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ तो कितना हो जाएगा वन और पंद्रह और दस, है ना, कितना आ जाएगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा तीन और पाँच तीन पंद्रह और नौ दूनी अठारह, माइनस का पंद्रह प्लस का पंद्रह हो जाएगा, ये भी एलिमेंट जो आएगा हमारे पास वो कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा, है ना, ठीक है। इसके साथ मल्टीप्लाई किया जाए ये कितना आ जाएगा माइनस का वन और ये माइनस का फाइव तो हो जाएगा माइनस माइनस का सिक्स और प्लस का सिक्स, ये भी जीरो आ जाएगा। इस तरह से आप निकालेंगे मल्टीप्लाई तो ये सारे एलिमेंट्स आपको जीरो प्राप्त होंगे। और जब भी कभी आपको पता है कि ए स्क्वायर बराबर क्या आ जाए जीरो आ जाए, तो ये क्या होगा निलपोटेंट मैट्रिक्स की कंडीशन होती है, यानी कि अठहत्तर में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 79 देखेंगे।
79 में एक डिटर्मिनेंट दिया गया है और उसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है। अच्छा, हम एक काम कर रहे हैं छोटा सा, हम यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग हमने लगाया कि अगर हम आर वन टेंस टू क्या कर दें, R one plus R two plus R three अगर कर दें तो एकदम सीधी सी बात है, एकदम कांच की तरह सारा साफ है कि देखो A plus A omega plus A omega square ऊपर आ जाएगा, है ना। कितना आ जाएगा भाई, A plus omega, A omega plus A omega square, और ए कॉमन लेंगे तो आ जाएगा A into one plus omega plus omega square और उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, है ना, उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी तो ए इंटू जीरो मतलब कि ये भी जीरो। इन वाले में देखिए सबको जब जोड़ेंगे तो बी कॉमन आएगा और ब्रैकेट में बचेगा one plus omega plus omega square और उसकी वैल्यू भी हो जाएगी जीरो। यहाँ पे सी जब कॉमन लेंगे तो कितना हो जाएगा one plus omega plus omega square, उसकी वैल्यू भी हो जाएगी जीरो। और यहाँ पे क्या एलिमेंट है, डजेंट मैटर, आपको पता है कि किसी भी डिटर्मिनेंट में, है ना, किसी भी डिटर्मिनेंट में अगर एक रो जीरो हो जाए कोई भी, या एक कोई कॉलम के सारे एलिमेंट जीरो हो जाएं तो उस डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो जीरो यहां कहीं आ नहीं रहा तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, नन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलेगा, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 80, क्वेश्चन नंबर 80 में हमको निकालना है इसकी वैल्यू। एक काम करेंगे छोटा सा, है ना, हम यहां पे सबसे पहला अगर कभी भी हमें कोई क्वेश्चन मिलता है तो ए बी सी तीनों की वैल्यू एक रख के देख लें। बस समस्या यहां ना हो कि ए, ए, कोई ऑप्शन ऐसा दिया जाए A minus B, B minus C, C minus A, तब तो जीरो ही आने वाला है, तो फिर वो फिर वहां पे फेल हो जाएगा ये नियम। अब देखिए यहाँ पे विकल्प आराम से अलग किए जा सकते हैं, ऐसा मुझे पूरा भरोसा है। लेकिन अगर ये ए बी सी की वैल्यू वन रखने पे मान लीजिए कि ये ऑप्शन दो ऑप्शन या तीन ऑप्शन सेटिस्फाइड कर रहे हैं, तो फिर आपको अलग अलग वैल्यू लेनी होगी। A is equal to one, B is equal to two, C is equal to three value रख दीजिए, है ना, फिर आपको उसे कैलकुलेट करना। हम यहाँ पे वन रख रहे हैं, हमको पता है कि वन रख रहे हैं तो ये सिंपल से होगा, क्या कन्वर्ट होके आ जाएगा, माइनस का वन और ये one one, one minus one, one, one one minus one, ये वैल्यू आ गई। कैलकुलेट किया हमने, माइनस वन हो गया इंटू ये छूटेगा, ये छूटेगा, वन माइनस वन यानी कि जीरो आ जाएगा ये, ठीक है, माइनस का वन इंटू ये छूटेगा, ये छूटेगा, माइनस का वन माइनस का वन यानी कि ये हो जाएगा माइनस का टू प्लस ये छूटेगा, ये छूटेगा, वन प्लस टू, है ना, वन प्लस वन कितना हो जाएगा ये भाई वन इंटू ये आ जाएगा हमारा टू। कैलकुलेट किया जाए, इसकी वैल्यू निकाली जाए तो ये भाई दो आ जाएगा और ये भी क्या आ जाएगा दो, यानी कि इसकी जो वैल्यू आ गई वो चार आ गई। अब देखिएगा पहला ऑप्शन तो जीरो है तो ये तो हो ही नहीं सकता, इसके पास चलो, यहाँ वन रखोगे, यहाँ वन रखोगे, वन रखोगे, भाई अगर यहाँ पे वैल्यू रखोगे तो ये माइनस का तीन आएगा, ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। हमें क्या चाहिए चार, यहाँ रखा जाए, क्या जाएगा चार गुणे एक गुणे एक गुणे एक, कितना आएगा चार। यहाँ संभावनाएं हैं लेकिन अगला भी ऑप्शन टाला नहीं जा सकता, उसे भी देखेंगे, है ना, हो सकता है कि दोनों मैच कर जाएं। तो टू इंटू ये भाई one plus one plus one हो जाएगा और तीन दूनी छः हो जाएगा। आना कितना चाहिए था चार, और चार हमको दिया किस ऑप्शन ने, है ना, चार आना चाहिए था, चार दिया हमको सी वाले ऑप्शन ने। तो 80 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर 81।
81 में कह रहा है कि what can be said about the solution of the following system of linear equation. कह रहा है कि यहाँ पे हमको रैखिक समीकरण दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। ये यूनिक नॉन जीरो सॉल्यूशन रखेगा, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन रखेगा, नो सॉल्यूशन रखेगा, नन, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए सिंपल सी बात है, हमें पता है, एक बात ये पता है कि पता है कि मान लीजिए कभी हमें इस तरह से तीन इक्वेशन दी जाएंगी और डी की वैल्यू हम निकालेंगे। डी क्या होता है? एक्स वाई जेड के गुणांकों से बना हुआ डिटर्मिनेंट। अगर उसकी value does not equal to zero आती है तो हम बोलेंगे कि इन दिस कंडीशन क्या होगा, यूनिक सॉल्यूशन रखेगा वो। और अगर d is equal to zero आ जाता है तो फिर दो कंडीशन हमारे पास बनती हैं। एक हम चेक करेंगे कि D one, D two, D three, अगर ये तीनों जीरो आ जाते हैं तो इस कंडीशन को हम बोलेंगे, बोलेंगे कि ये यहाँ पे क्या होगा भैया, यहाँ पे होगा इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन। लेकिन अगर डी वन, डी टू है ना, D one, D two, D three में कोई एक does not equal to zero आ जाए या सभी does not equal to zero आ जाए तो इस कंडीशन में फिर सीधी सी बात बोली जाएगी कि नो सॉल्यूशन। ठीक है, तो पहले हम यहाँ पे डी निकालते हैं, अगर डी का मान हो सकता है does not equal to zero आ जाए तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, और अगर इक्वल टू जीरो आ गया तो फिर हम डी वन निकालेंगे, है ना। देखते हैं, तो डी निकाला जाए भाई। डी क्या है? एक्स वाई जेड के गुणांकों से बना हुआ डिटर्मिनेंट, वन वन टू, पहली क्वेश्चन। दूसरी क्वेश्चन में आएंगे टू माइनस वन थ्री, तीसरी क्वेश्चन में आएंगे वन माइनस वन माइनस वन, और इनको डायरेक्ट ही कैलकुलेट कर लिया जाए, है ना। चलिएगा, वन आ जाएगा इंटू, ये छूटेगा, ये छूटेगा, one plus three, one plus three का मतलब हो गया फोर, माइनस वन इंटू, ये छूटेगा, ये छूटेगा, माइनस टू माइनस थ्री, यानी कि आ जाएगा माइनस का फाइव, प्लस टू इंटू, ये छूटेगा, ये छूटेगा, माइनस का टू प्लस वन, माइनस का टू प्लस वन का मतलब क्या हो गया, माइनस का वन, है ना। कैलकुलेट किया जाए इसको, माइनस का वन आ गया, कैलकुलेट किया हमने, चार प्लस कितना आ जाएगा, पाँच माइनस दो, अच्छा नौ में दो घटेंगे कितना बचेगा, सात। सात आने का मतलब क्या हुआ कि does not equal to zero, और जब डी का मान does not equal to zero होता है तो हम क्या बोलेंगे, ये होगा यूनिक नॉन जीरो सॉल्यूशन, है ना। क्या होगा, यूनिक नॉन जीरो सॉल्यूशन, यानी कि जो हमारे पास सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है वो क्या होगी, यूनिक सॉल्यूशन रखेगी, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा 81 का। आगे बढ़ेंगे साहब, 82 कह रहा है कि for what value of lambda the equation has a no a solution. अच्छा, हैव अ सॉल्यूशन कह रहा है कि कम से कम मतलब कि सॉल्यूशन होना चाहिए। तो देखिएगा पहली कंडीशन तो हम वहां पे डी चेक करेंगे, हमारी परम जिम्मेदारी है क्योंकि डी ही हमारा डिसाइड करता है कि मामला क्या है। तो डी भाई निकालो पहले, यह आ जाएगा वन वन वन, आ जाओ इसके साथ, ये आ जाएगा वन और ये आएगा टू और माइनस का फोर आ जाएगा, सॉरी प्लस का फोर है, है ना, प्लस आएगा फोर है।
ठीक है, उसके बाद ये आएगा वन और ये आएगा फोर और ये आएगा टेन। कह रहा है वह सॉल्यूशन, तो दो कंडीशन में सॉल्यूशन होता है। एक क्या, जब d equal to d does not equal to zero आ जाए यूनिक सॉल्यूशन होता है, और क्या होता है डी बराबर जीरो आ जाए, d one d two d three भी क्या आ जाए, जीरो आ जाए। तो देखिए अगर ये फेल होता है तो फिर अगली वाली कंडीशन होगी, है ना, एकदम श्योर हूं मैं। चलिएगा भाई, रखा जाए वन इंटू ये छूटेगा ये छूटेगा, दस दूनी बीस माइनस सोलह, तो बीस में जाएंगे सोलह कितना बचेगा चार माइनस का वन, ये छूटेगा ये छूटेगा, दस माइनस चार का मतलब कितना हो गया छः हो गया, प्लस वन, ये छूटेगा ये छूटेगा, चार माइनस दो का मतलब कितना हो जाएगा दो। ठीक है भाई, ये आ जाएगा चार माइनस छः प्लस दो, ओफो छः माइनस छः, डी इक्वल टू कितना आ गया जीरो। अब डी का मान अगर जीरो आता है तो देखिए दो कंडीशन पे सॉल्यूशन होते हैं, कंसिस्टेंट होते हैं सिस्टम ऑफ इक्वेशंस। कब, या तो डी का मान does not equal to zero हो तब यूनिक सॉल्यूशन रखता है, और अगर डी का मान जीरो हो गया तो इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन रखेगा। अगला विकल्प हमारे पास यही बच रहा है, और उस कंडीशन में डी वन डी टू और डी थ्री है ना, D one D two D three की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। ठीक है, अब अगर भाई ये तो एकदम क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया कि सॉल्यूशन कह रहा है कि है बस सॉल्यूशन, एक सॉल्यूशन रखना चाहिए, तो सॉल्यूशन वाली कंडीशन क्या है, डी का मान जीरो हो तो D one D two D three, D का मान भी क्या होना चाहिए जीरो। तो भाई अब आपको पता चल रहा है कि फॉर सॉल्यूशन है ना, पहला वाला तो फेल हो गया कि भाई does not equal to zero होता तो यूनिक सॉल्यूशन बोल देते, तो D one D two D three क्या होना चाहिए भाई, ये जीरो होने चाहिए। डी वन भी जीरो हो, डी टू भी जीरो हो और डी थ्री भी जीरो हो। तो चलिए अब डी वन को आप जीरो कर दीजिए, करना ही पड़ेगा, है ना, और कोई विकल्प भी नहीं है हमारे पास। चलिए यहां पे रखेंगे डी वन, डी वन यहां निकाल देते हैं, D one equal to D one का मतलब जहां पे एक्स है वहां पे ये गुणांक ले लिए जाएं, ये वाले कौन से अचर पद, जहां एक्स है वहां रखो डी वन की जगह पे एक्स की जगह पे गुणांक रखो, पहले का गुणांक सॉरी अचर पद वन है, दूसरे का लेमडा स्क्वायर है, तीसरे का भी लेमडा स्क्वायर है, फिर बाकी तो हमारा सेम रहेगा, ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा और ये वन हो जाएगा, फोर हो जाएगा, टेन हो जाएगा, इक्वल टू जीरो लेके चलना है और इसे कैलकुलेट करना है, है ना। तो कितना आ जाएगा, ये कैलकुलेट करेंगे अगर तो इसे कितना आ जाएगा भाई, ये वन हो जाएगा, ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, दस बीस माइनस चार सोलह, बीस माइनस सोलह यानी कि चार आ गया, कोई बात नहीं, माइनस का वन इंटू ये छूटेगा, ये छूटेगा, दस लेमडा स्क्वायर माइनस चार लेमडा स्क्वायर, तो कितना आ गया ये छः lambda square plus one into ये छूटेगा, ये छूटेगा, चार लेमडा स्क्वायर माइनस दो लेमडा स्क्वायर, तो ये आ गया दो लेमडा स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा भाई साहब जीरो। तो ये आ जाएगा चार माइनस छः लेमडा स्क्वायर प्लस दो लेमडा स्क्वायर, यानी कि आ जाएगा चार lambda square equal to zero, यानी कि आ जाएगा lambda square equal to one, lambda equal to आ जाएगा प्लस माइनस वन, है ना, प्लस का वन भी लेमडा की जगह पे रखा जा सकता है और माइनस का वन भी रखा जा सकता है, यानी कि 82 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा कि if A is three cross three matrix whose rank is two, है ना, इसकी रैंक कितनी है, टू दी गई है। तो हमसे कह रहा है भाई हमें पता है कि rank of A, A matrix है, है ना, रैंक ऑफ मैट्रिक्स ए कितनी है, टू है, और रैंक ऑफ मैट्रिक्स बी कितनी है, थ्री है। हमसे पूछा है रैंक ऑफ ए बी, है ना, तो एक बात याद रखेंगे, जो रैंक ऑफ ए बी होगी, है ना, वो क्या होगी, लेस देन इक्वल टू होगी किसके, रैंक ऑफ ए के, रैंक ऑफ ए, ठीक है, क्या होगी, लेस देन इक्वल टू होगी, है ना। दोनों में से अगर हम दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो ए की जो रैंक है उससे क्या होगी, ए बी की रैंक जो होगी वो क्या होगी, लेस देन, लेस देन छोटी भी हो सकती है या बराबर हो सकती है, बड़ी नहीं हो सकती, ठीक है। तो चलिएगा लेस देन इक्वल टू, और इसका रैंक कितना है, टू, तो कितना हो जाएगा भाई, रैंक ऑफ ए बी कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी, रैंक ऑफ ए बी तो कितनी हो जाएगी, इक्वल टू टू। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी वाला सही हो जाएगा, 83 का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 84। 84 में हमसे कह रहा है कि, आ, two or more event associated to a random experiment are mutually exclusive. हमको पता है कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स में कुछ कॉमन नहीं होता दोनों में, है ना, है ना। दो घटनाएँ म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कराती हैं, परस्पर अपवर्जी घटनाएँ कहलाती हैं। कब, जब उन दोनों में कुछ भी उभयनिष्ठ ना हो, मतलब वो घटित होगी तो वो घटित नहीं हो सकती, वो घटित होगी तो फिर दूसरी घटना घटित नहीं हो सकती। तो ऐसी घटनाओं को हम क्या बोलते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट बोलते हैं, परस्पर अपवर्जी घटनाएँ बोलते हैं। और यहाँ पे उन दोनों में जो कॉमन एलिमेंट होता है वो क्या होता है, जीरो होता है, है ना। उनका जो इंटरसेक्शन होगा दोनों का वो क्या होगा, जीरो होगा। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ आ जाएगा A intersection B equal to आ जाएगा number of A intersection B divided by N S, है ना। कितना आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा जीरो बटे एन एस, कितना आ जाएगा, जीरो। यानी कि probability of A union B क्या, ए, ए इंटरसेक्शन बी की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जीरो होती है। कब, जब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स दी जाएं, परस्पर अपवर्जी घटनाएँ दी जाएँ। अच्छा, अब देखिएगा यहाँ पे 85 में कह रहा है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ये दिया गया है। देखिएगा एक बात मेरी याद रखेंगे, सिंपल सी बात है, हमें निकालना प्रोबेबिलिटी ऑफ। एक बात याद ये रखेंगे कि ए इंटरसेक्शन बी बार की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो क्या होती है, probability of A minus probability of A intersection B. दूसरा प्रोबेबिलिटी ऑफ कितना, अब है हमारे पास A bar intersection B equal to, तो ये आ जाएगी probability of B minus probability of A intersection B. दोनों को जोड़ दिया जाए तो probability of A intersection B bar union A bar intersection B की प्रोबेबिलिटी मिल जाएगी। यानी कि अब हमें निकालना है प्रोबेबिलिटी ऑफ किसकी, ए इंटरसेक्शन B bar union A bar intersection B की प्रोबेबिलिटी निकालनी है तो दोनों को जोड़ दिया जाए तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, यानी कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पचासी का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियासी। छियासी में कह रहा है कि in a college 50% student in mathematics, जब भी कोई परसेंट में दिया जाए इसका मतलब क्या है कि प्रोबेबिलिटी जो होगी, प्रोबेबिलिटी दे दी गई है ना, मतलब गणित पढ़ने वाले बच्चों की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 25% है। अगर हम गणित को एम से लिख दें तो प्रोबेबिलिटी ऑफ जो एम दी गई वो कितनी दी गई है, 25% दी गई, यानी कि पच्चीस बटे सौ, हम उसे कन्वर्ट नहीं कर रहे, वहीं छोड़ देते हैं। और केमिस्ट्री पढ़ने वाले बच्चों की जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी है बेटा, 15 है ना, यानी कि, अ, सॉरी केमिस्ट्री मतलब पीसी सी लिख देते हैं हम इसको, तो ये है 15%। और 10% आर, हो कह रहा है कि in a college 25% in mathematics, 15% in chemistry and 10% are failed in both, both mathematics और केमिस्ट्री दोनों में, ठीक है, परसेंटेज दिया गया फेल होने वाले बच्चों का, कोई बात नहीं, तो ये हो जाएगा हमारा 10%, दोनों में कॉमन फेल हुए हैं, है ना। Find the probability who failed in chemistry will also failed in mathematics. हमें क्या निकालना है, हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है किस बात की, गणित में फेल होने वाले बच्चों की प्रायिकता निकालनी है, जबकि यह दिया गया है कि केमिस्ट्री में बच्चा फेल है, है ना। तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। प्रोबेबिलिटी ऑफ मैथमेटिक्स निकालनी है व्हेन सी इज हैपनिंग, यानी कि बच्चा गणित में ऑलरेडी फेल हो चुका है, ये पहले से ज्ञात है। तो क्या हो जाएगा, probability of M intersection C divided by probability of C. Intersection की प्रोबेबिलिटी हमको दी गई है 10% बटे, और केमिस्ट्री की प्रोबेबिलिटी कितनी दी गई है 15%। परसेंट से परसेंट खत्म हो जाएगा, 10 बटे कुल मिला के 15 बचेगा, काट दिया जाएगा, परसेंट से परसेंट काट दिया हमने, 5 से काटो, पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, ये आ गया साहब दो बट्टा तीन। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 86 का ए वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 87। 87 में कह रहा है कि the terms independent of x in the expansion, इस एक्सपेंशन में चलिएगा, आ, देखिएगा इंडिपेंडेंट टर्म का मतलब होता है कि एक्स की पावर 0 है ना, एक्स मतलब वहां पे है ही नहीं, एक्स की पावर क्या है 0। तो हम सबसे पहले आर निकालेंगे, है ना, फलाने के प्रसार में आर निकालेंगे, तो आर बराबर कैसे निकालते हैं, एन, एन कितना दिया गया है 9, फॉर्मूला है हमारे पास N alpha minus M divided by alpha plus beta. M क्या है, जिसका गुणांक निकालना होता है, ये है एम का मान, ये है एम का मान 0 है ना। एन क्या है, ये है एन का मान, और अल्फा क्या है, ये है हमारा अल्फा, और बीटा क्या है, इसकी जो पावर है वो क्या है, बीटा, है ना, ये क्या है, अल्फा है, ठीक है, रखा जाए वैल्यू, तो ये है एन यानी कि 9, अल्फा का मान दिया गया साहब 2, दो, एम का मान है जीरो बटे दो प्लस बीटा का मान है एक, नौ दूनी अठारह बटे तीन यानी कि आर का मान आ जाएगा छः। अब ये आर का मान छः आ चुका है, मतलब हमें क्या निकालना है, वो टर्म निकालना है टी आर प्लस वन, यानी कि टी सिक्स प्लस वन, ये आर का मान आता है डायरेक्ट, है ना, पद नहीं आता, ये आर का मान आता है। तो T R plus one, N C R nine C six, और फिर एक्स की पावर में एन माइनस आर, तीन बटे दो की पावर में, तीन बटे दो की पावर में एन माइनस आर मतलब नौ माइनस छः का मतलब हुआ तीन, इंटू माइनस के एक बटे तीन की पावर में कितना आर, आर का मान कितना है साहब, छः दिया गया है, है ना, आर का मान कितना है, छः दिया है। चलिएगा कैलकुलेट करते हैं। देखिए nine six, nine C six को हम लिख सकते हैं, हमको एक बात पता है कि एन सी आर जो होता है वो बराबर होता है N C N minus R के, तो इसे हम लिख सकते हैं नाइन सी नौ माइनस छः यानी कि नाइन सी थ्री लिखा जा सकता है, है ना। ये कितना हो गया भैया, ये हो गया तीन की पावर तीन डिवाइडेड बाई हो जाएगा दो की पावर तीन गुणे, देखिए इधर लिख जाएगा भाई पावर में सम संख्या माइनस से कोई दिक्कत ही नहीं, और तीन की पावर छः है, इसका मतलब हम लिख सकते हैं तीन की पावर तीन इंटू तीन की पावर तीन, दोनों को काट दिया जाए, गुणा में घातें जुड़ती, तीन की पावर छः ही लिखा हुआ है। चलिएगा ये कितना हो जाएगा साहब, ये हो जाएगा nine C three into one by two, यानी कि ये सिक्स हो जाएगा। भाई देखो टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री है ना, तो क्या हो जाएगा, हम लिखेंगे इसे टू इंटू थ्री की पावर थ्री, तो टू इंटू थ्री सिक्स हो जाएगा और ये मतलब आ जाएगा सिक्स की पावर थ्री, है ना। मतलब कौन सा ऑप्शन सही हो गया, क्या बात है, एट्टी सेवन का पहला वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे एट्टी एट, कह coefficient of x square in the expansion, एकदम सेम क्वेश्चन है जैसे हम लोगों ने अभी किया। हम लोग क्या करते हैं, पहले आर निकालते हैं। आर कैसे आएगा, एन, एन का मान कितना दिया गया आठ, इंटू अल्फा, अल्फा का मतलब ये मान, ये घात और ये बीटा है, तो ये कितना हो जाएगा भाई, गुणे में आ गई, गुणे में आ गई अल्फा में एक माइनस एम, एम क्या है भाई, ये है जो पावर दी गई है जीरो यानी कि दो बट्टे अल्फा प्लस बीटा एक प्लस एक यानी कि दो, आठ माइनस दो में छः, छः बटे दो का मतलब क्या हुआ तीन, आर का मान कितना आया तीन। हमें क्या निकालना है, टी आर प्लस वन यानी कि तीन प्लस वन। यहां ध्यान रखना कि टी थ्री ना निकाल दें तो टी थ्री प्लस वन ये कि आर का मान निकल के आता है आर ना, एनवा पद नहीं निकल के आता कि हम उसे निकालें टी आर प्लस वनवा पद, नहीं, ये आर का मान डायरेक्ट निकल के आता है। N C R eight C R का मान है तीन, फिर एक्स की पावर में कितना भाई, अब देखिएगा चूंकि आर निकाले ही है तो हमें एक्स को रखने की जरूरत नहीं है, वो एक्स स्क्वायर अपने आप बनेगा, बस आप सिर्फ गुणांक गुणांक ले लो, ठीक है। तो भाई यहाँ पे कुछ है ही नहीं, कोई दिक्कत नहीं, आगे चलो। माइनस का वन बाई टू की पावर में आर यानी कि ये थ्री हो जाएगा। अच्छा तो आपको पता है भाई पावर में विषम संख्या माइनस दे देगी तो ये और ये हो जाएगा एक बटा आठ, एक बटा आठ और ये हो जाएगा एट सी थ्री माइनस एक बटे आठ एट सी थ्री यानी कि एट्टी एट का जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। साहब आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 89, 89 में हमको दिया गया है कितना, एन सी जीरो प्लस, एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये, है ना, बस करने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। देखिएगा अगर हम इसे लिखना चाहें तो हम इसे लिख सकते हैं समेशन के रूप में, समेशन आर बराबर अगर हम ले लें क्या, जीरो, जीरो से स्टार्टिंग जीरो वन टू थ्री, अच्छा कहां तक ले लें, एन तक ले लें, और भाई यहां पे ले लें आर प्लस वन, और इसे ले लिया जाए, ये है हमारा एन सी आर। देखिएगा आर बराबर जीरो रख के तो पहला पद आ जाएगा, आर बराबर वन रख के देख लिया जाए, आर बराबर वन रखेंगे देखो दूसरा पद आ जाएगा, आर बराबर थ्री रखेंगे मतलब एकदम करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए ये समेशन है, समेशन हम दोनों को ब्रेक कर रहे हैं। देखिए आर प्लस वन है ना, एन सी आर का गुणा करो, ये पद अलग करो, दोनों पद अलग अलग कर रहे हैं, तो ये आ जाएगा भाई आर इक्वल टू जीरो और ये आ जाएगा एन, ये आ गया आर इंटू में आ गया हमारा एन सी आर प्लस इस वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये टूट जाएगा, R is equal to zero N और ये आ जाएगा एन सी आर। ठीक है भैया, अब देखो अगर हम आर को, आर को भाई एन टाइम्स लिखेंगे, एन बार है तो हम उसे एन बना सकते हैं, हमने उसे एन ले लिया और ये आ गया हमारा सिग्मा, कितना भाई आर is equal to zero. अच्छा R is equal to zero को हम जीरो ना करें, हम इसे क्या कर दें, वन कर दें, वन कर दें। हमने आर को निकाल लिया, उसे हमने एन बना लिया, और कहां तक कर दें भाई, आर बराबर वन से लेके जाएं कहां तक, एन तक चले जाएं, है ना, आर बराबर वन से लेके कहां तक जाएं, इसको एन तक जाएं, तो एक पद हमने कम किया ना, तो ये हो जाएगा एन माइनस वन और ये हो जाएगा सी आर माइनस वन, दोनों को हम एक एक कम कर देंगे प्लस। अब हमको पता है, देखो यहाँ पे आप जीरो रखेंगे, N C zero plus N C one N C two plus N C three dot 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 N तक जाएगा, और इसकी वैल्यू कितनी होती है, टू की पावर एन, रहने दिया जाए एन इंटू। अब देखिए यहां पे भी बस पदों की संख्या वही है, अगर हम इसको पूरे को एन मान लें और इसको आर मान लें तो ये भी वही लिखा हुआ है, है ना, वही सेम टर्म। तो ये क्या बन जाएगा हमारा, ये वाला जो टर्म है इसका जो समेशन की वैल्यू आ जाएगी टू की पावर एन माइनस वन आ जाएगी, और ये कितना हो जाएगा, टू की पावर एन हो जाएगा, और टू की पावर एन अगर हम कॉमन ले लें तो कितना आ जाएगा, N by two plus one हो जाएगा। और टू देखो एलसीएम लेंगे तो ये टू इसके साथ एडजस्ट हो जाएगा, टू की पावर एन माइनस वन हो जाएगा और इन टू में आ जाएगा N plus two, N plus two. तो कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है यहाँ पे, 89 का जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट हो रहा है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 90। 90 में हमें इसे कैलकुलेट करना है, लिखा हुआ N minus R plus one, ठीक है कोई बात नहीं, N minus R plus one दिया गया है into N P R minus one, ये कैलकुलेशन करना है हमको, ठीक है। ये आ जाएगा एन माइनस का आर प्लस वन इंटू में आ जाएगा, देखो ये एन फैक्टोरियल हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा एन माइनस आर, कितना हो जाएगा एन माइनस आर, तो माइनस प्लस हो जाएगा ये वाला का फैक्टोरियल हो जाएगा, ठीक है हमने कर दिया भाई। अब थोड़ा सा काम करेंगे, ये आ जाएगा N minus R plus one और ये एन फैक्टोरियल है। डिवाइड में इसको ओपन करेंगे, एक बैक जाएंगे तो आ जाएगा n minus r plus one और ये आ जाएगा एन माइनस आर फैक्टोरियल हो जाएगा। भाई ये घटता है तो घट गया, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। अब देखिए एन फैक्टोरियल बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल होता है एन पी आर, इसे क्या बोलते हैं? N P R, N P R. 90 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए वाला ऑप्शन जो है वो क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 91, इक्यानवे। कह रहा है कि शब्द पेंसिल के अक्षरों को कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है, है ना? यदि एन और ई एक साथ रहें, क्या है भाई? पेंसिल। तो पेंसिल में हमने क्या किया, एन और ई को क्या किया, एक साथ व्यवस्थित कर दिया, कर दिया, बचा क्या? पी सी आई एल, ठीक है। अच्छा, मिला के मतलब कि इसको पूरे को हम कितने प्रकार से लिख सकते हैं भाई? एक चार अक्षर ये हैं, एक अक्षर ये है, एक ये, इसे कंप्लीट इनको साथ ही रखना है, एक ही मान के चलना है, ठीक है। अच्छा भाई, तो कितना हो जाएगा? अब हम रख सकते हैं एन और ई एक साथ रहें, है ना। अगर एन और ई कितने साथ रहें, एक ही साथ रहें, तो देखो ये भाई टोटल मिला के पांच अक्षर हो गए और इन पांच अक्षरों को पांच फैक्टोरियल प्रकार से रखा जा सकता है इनटू, और एन ई को भी तो हम एडजस्ट कर सकते हैं, दो अक्षर हैं तो दो फैक्टोरियल प्रकार से इनको लिख सकते हैं। पांच फैक्टोरियल का मान होता है 120 और दो फैक्टोरियल का मान होता है दो, तो इन्हें हम लिख सकते हैं कितना, 240 वेज से लिखा जा सकता है, यानी कि 91 का जो बी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, कर the set of the natural number is not closed for the operation. तो भाई सब्ट्रैक्शंस के लिए क्या है, ये क्लोज्ड नहीं है, है ना। सब्ट्रैक्शन के लिए, घटाने के लिए जो होगा set of natural number is not close for the, किसके लिए, सब्ट्रैक्शन के लिए, है ना, घटाने के लिए। बाकी आप एडिशन करोगे तब भी आपको नेचुरल नंबर मिलेगी, मल्टीप्लिकेशन करोगे तब भी नेचुरल नंबर ही मिलेगी, स्क्वायर करोगे तब भी नेचुरल नंबर ही मिलेगी, लेकिन आप घटाओगे तो नेचुरल नंबर नहीं मिलेगी, है ना। सब्ट्रैक्शन क्या होगा, ये क्लोज्ड नहीं होगा। तो 92 का सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 93, 93, तिरानवे मैं कह रहा है कि if G is the multiplicative group of non zero residue classes modulo 7, then the order of the element residue class modulo 4 of G। तो ग्रुप बना लेते हैं, और ग्रुप कैसा है, नॉन जीरो है, कहां तक जा रहा है, मॉडुलो 7 तक, यानी कि इसके एलिमेंट क्या हो सकते हैं, 1 बार, 2 बार, 3 बार, 4 बार, है ना, 5 बार, 6 बार, और क्या 7 बार, 6 बार, 6 बार तक, ठीक है। चलिए If this the multiplicative group of the non zero residue classes modulo seven, ठीक है, अच्छा मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप है, है ना, modulo seven, then the order of element residue class four. देखते हैं भाई, अब एक बात कंफर्म हो चुकी है, बराबर क्या होना चाहिए, बराबर हो जाएगा ई, ठीक है। अब देखिए इस ग्रुप की जो आइडेंटिटी है यहां पे, है ना, वो क्या है, वन बार। आइडेंटिटी कितनी है, वन बार है। चलिए किसी भी एलिमेंट का निकालना है, क्या है भाई, मल्टीप्लिकेटिव है, आइडेंटिटी इसकी वन हो गई, मॉडुलो सेवन, ठीक है। हम मान लो टू के लिए कर रहे हैं तो ये two bar, residue class two bar, ठीक है। हम क्या करेंगे भाई, टू की पावर वन करेंगे, टू की पावर वन करेंगे तो कितना आएगा, टू आएगा, सात से भाग देंगे, है ना, और ये टू की पावर में कितना रख दें, टू रख दें तो चार आएगा, सात से भाग देने के बाद रिमाइंडर चार ही आएगा। और टू की पावर में अगर हम थ्री कर दें तो कितना आ जाएगा भाई, अब ये टू की पावर थ्री का मतलब आठ होता है, और आठ से जब आठ में अगर सात से भाग लगाएंगे तो एक शेषफल बचेगा, है ना। मतलब कि अब ये हमको आइडेंटिटी यहां पे दे दिया। अगर हमसे ये पूछा गया होता क्या कि order of, order of residue class two bar, तो हम यहां पे बता देते कि भाई थ्री होगा क्योंकि आइडेंटिटी दे रहा है। प्रश्न में हमसे पूछा है कि एलिमेंट रेसिड्यू क्लास, हमें निकालना है ऑर्डर किसका, रेसिड्यू क्लास फोर का, है ना। तो चलिए रखना शुरू करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा residue class four, residue class four, ठीक है। चलिए तो रेसिड्यू क्लास फोर जब हम लिखेंगे, इसकी पावर में वन करेंगे, वन करेंगे इसकी पावर में तो कितना आ जाएगा भाई, रिमाइंडर कितना आएगा, चार ही रहेगा। अच्छा, और अगर हम इसकी पावर में कर दें दो तो आठ, है ना, सॉरी चार की पावर दो का मतलब सोलह, और सोलह में सात से भाग लगाओगे तो कितना आएगा रिमाइंडर, दो आएगा। रेसिड्यू क्लास थ्री किया जाए भाई की पावर में थ्री कर देते हैं, रेसिड्यू क्लास फोर की पावर में थ्री कर दिया गया, चौसठ हो गया, चार चौक सोलह चौक चौसठ, चौसठ में हमने सात से भाग दिया तो एक रिमाइंडर आया। इसका मतलब क्या है कि हमें आइडेंटिटी मिल गई है। इसका मतलब ऑर्डर जो होगा हमारा, order of residue class four जो होगा वो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, है ना, वही पावर हो जाती है उसका ऑर्डर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा भाई इसमें, बी वाला जो ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 94। 94 में कह रहा है कि साइन साइन इनवर्स ये दिया गया है, कोई बात नहीं, देखिए इस, इस साइन को इधर उठा लो, हैं, या आप इसे रहने दीजिए, ये लिखा हुआ है साइन, साइन लिखा हुआ है, और ये क्या लिखा है, साइन इनवर्स एक बट्टा पांच प्लस कॉस इनवर्स एक बट्टा पांच बराबर में कितना है, देखिए वन है ना, वन की जगह पे आप रख दो साइन पाई बाई टू और इस साइन से साइन को काट दीजिए। अब सिंपल सी बात ये बन गई है कि साइन इनवर्स एक बट्टा पांच प्लस कॉस इनवर्स एक बट्टा पांच बराबर पाई बाई टू आ गया। तो आपने पढ़ा है, अरे एक बट्टा पांच नहीं, यहां पे क्या है, एक्स है भाई, सिंपल सी बात यह है कि भाई अब यहाँ पे क्या होना चाहिए था, अगर यहाँ पे इसने ये किया है, हमें पता है कि sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two होता है कब, जब दोनों जगह पे सेम एंगल हो, है ना, दोनों जगह पे क्या हो, ये और ये एंगल दोनों क्या हो, सेम हो जाएं, दोनों क्या हो, सेम हो, तो एक्स की जगह पे क्या रखा जाना चाहिए था, एक बटा पांच, तभी तो पाई बाई टू बनेगा। 94 में जो बी ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 95, पंचानवे दिया साइन इनवर्स, अच्छा टेन दिया है यहाँ पे, कोई बात नहीं भाई साहब, इसे चुपचाप रखिए। ये हो गया टेन, ये लिखा साइन इनवर्स, साइन इनवर्स को आप चेंज कर लीजिए साहब टेन में, तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स, ठीक है। टेन इनवर्स आपको पता है ये क्या है, लंब बटे कर्ण होता है, और वो क्या होता है, लंब बटे आधार। भाई तीन पांच और चार होते हैं सभी, अगर तीन क्या है, लंब है, पांच क्या है, कर्ण है, तो आधार क्या आएगा, आधार हमारा चार आएगा। और टेन में अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हैं तो लंब बटे आधार लिखा जाता है, जाता है, है ना, लंब बटे आधार, तो कितना आ जाएगा, टेन इनवर्स चार बटे तीन। अच्छा, अगला काम हमारा क्या है, एक बात हमको पता है यहाँ पे कि भाई अगर हम माइनस को रख दें कोई बात नहीं, हमें एक बात पता है क्या कि कॉस इनवर्स माइनस एक्स जो होता है वो pi minus cos inverse x के बराबर होता है, तो यहाँ पे रख दीजिए तो आ जाएगा पाई माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा कॉस इनवर्स चार बटा पाँच, ठीक है, कोई बात नहीं। ये आ गया टेन और ये हो जाएगा टेन इनवर्स चार बटा तीन, माइनस का हो गया पाई। अब देखिए कॉस इनवर्स को भी हमें बदलना है, आधार बटे कर्ण होता है, यानी कि लंब यहां पे हमारा तीन ही है, कोई दिक्कत नहीं, प्लस तो ये टेन इनवर्स लिखा जा सकता, तो ये भी चार बटे तीन ही आ जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। अब माइनस ले लो कॉमन अंदर से कि पाई माइनस थीटा बनाया जा सके, माइनस लिया कॉमन, टेन हो गया, भाई जो प्लस का होगा माइनस का हो जाएगा, तो माइनस हो गया। हमें पता है कि tan minus theta minus tan theta होता, हमने माइनस बाहर निकाल लिया, कोई दिक्कत नहीं, समझिएगा। टेन इनवर्स चार बटे तीन, टेन चार टेन इनवर्स चार बटे तीन है ना, तो, तो ये हो जाएगा दो टेन इनवर्स चार बटा तीन। अच्छा, एक सौ अस्सी माइनस थीटा आपको पता है टेन नब्बे टेन एक सौ अस्सी minus theta minus tan theta के बराबर होता, तो ये पहले वाले माइनस को प्लस कर देगा और ये आ जाएगा टू टेन इनवर्स चार बटा तीन के बराबर हो जाएगा, है ना। ये टेन को चुपचाप रहने दिया जाए और ये हो जाएगा टेन इनवर्स टू ए, चार दूनी आठ बटा तीन बटे वन माइनस सोलह बटे नौ, है ना, सोलह बटे नौ हो जाएगा, चार बटे तीन दिया गया है ये, है ना।
अच्छा वन माइनस हो जाएगा, चार बटे तीन दिया कि तीन बटे चार दिया था, एक मिनट। आ, इसको अगर हमने लंब दिया गया है, लंब बटे आधार, तो चार बटे तीन थोड़ी आएगा यहाँ पे, लंब बटे आधार होता है ना, लंब तीन हो जाएगा और ये बटा चार हो जाएगा। सेम यहाँ पे भी हम लोगों ने गड़बड़ी की, चार बटे पाँच तो ठीक था, यहाँ पे भी हो जाएगा तीन बटा चार, सॉरी फॉर that, ये भी आएगा तीन बटे चार ना, ये गलती हो गई, तभी तो यहाँ पे माइनस आ रहा है, है ना, तीन बटे चार कितना आ जाएगा साहब ये तीन बटा चार। कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा अब ये, ये तो पहले सीधी सी बात यह है कि छः बटा चार हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे भाई tan inverse two tan x, two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर होता है तो वन माइनस अब नौ बटे सोलह हो जाएगा, हो गया भाई टेन इनवर्स ये खत्म हो जाएंगे, ये छः बटे चार आ जाएगा, गुणा आ जाएगा सोलह बटे सात, काट दिया जाए इसको, चार आएगा, छः चौका चौबीस हो जाएगा, चौबीस बटे सात, है ना। कौन सा 95 का ए ऑप्शन जो है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 96, छियानवे, छियानवे में कह रहा है कि साइन इनवर्स दिया गया है, sine inverse x by five, sine inverse x बटे पांच प्लस, अब देखिए कॉसेक इनवर्स पांच बटे चार दिया है, है ना। ये भाई अगर हम ये एंगल लेते तो कॉसेक क्या होता है, कर्ण बटे लंब, तो कर्ण इसका पांच है, लंब इसका चार है, भुजा हो जाएगी तीन। हम इसको साइन मिल गया ना, कॉस में कन्वर्ट करो अब, कॉस इनवर्स आधार बटे कर्ण होता है, आधार कितना हो जाएगा तीन बटा पांच हो जाएगा, इक्वल टू कितना पाई बाई टू, फिर से वही बन गया, sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू होता है। कहने का मतलब यह है कि ऐसा तब होगा जब ये दोनों एंगल जो है क्या हो, इक्वल हो, क्या हो, दोनों इक्वल हो। इट मींस एक्स बट्टा फाइव इज इक्वल टू कितना आ जाए तीन बट्टा पांच, है ना, दोनों बराबर आ जाए, यानी कि एक्स बराबर कितना आ जाए साहब तीन आ जाए। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा 96 का, सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 97 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 97 में हमसे कॉट साढ़े बाईस, पैंतालीस बटे दो, कॉट साढ़े बाईस की वैल्यू जो होती है टेन की क्या होती है अंडर रूट तीन माइनस वन, और कॉट की क्या होगी अंडर रूट अंडर रूट दो प्लस वन। अरे टेन की क्या होती है, टेन साढ़े बाईस का होता है under root two minus one, और कॉट का कितना होता है under root two plus one. ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 98। 98 में सिंपल सी बात हमको दी गई पी की वैल्यू और हमको निकालना है पी स्क्वायर माइनस वन बटे पी स्क्वायर प्लस वन। भाई हम जीरो जीरो रख के तो निकाल सकते थे थीटा की वैल्यू, लेकिन मामला थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। कई ऑप्शन देखो, यहाँ जीरो रख देते हैं हम अगर, तो ये वन हो जाता, ये तो जीरो हो जाता, पी का मान वन आता, वन रख देते हैं यहाँ पे तो जीरो आता। अब जीरो कई ऑप्शन हमको देते, ये भी देता, ये तो दो, दो ऑप्शन हमको जीरो देते, यानी कि अगर हमारे पास टाइम ना होता तो हम बी और सी में मारते, बी और सी में से कोई तुक्का मार देते, है ना, जिसकी प्रायोरिटी हमारी बी होती। तो हम एक काम कर रहे हैं, हम इसको थोड़ा सा और डाइवर्ट करके ले जा रहे हैं। हम यहाँ पे थीटा बराबर रख रहे हैं साठ अंश, पुट कर दो भाई, कितना? थीटा की जगह पे हमें कितना रखना है? 60 डिग्री रखना है। हाँ भाई रख दिया जाए, theta equal to 60 degree, put theta equal to 60 degree रख दिया हमने। तो पी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा सेक 60 प्लस टेन 60। सेक 60 का मतलब होता है 2 और टेन 60 का मतलब होता है अंडर रूट तीन, है ना। ये दोनों मान मिल गए। पी का मान आ गया हमारे पास टू प्लस अंडर रूट तीन, लेकिन यहाँ पे पी स्क्वायर रखा गया तो इसलिए हम इसका स्क्वायर भी कर लेंगे। कर दो वर्ग तो आ जाएगा चार प्लस तीन प्लस चार अंडर रूट तीन, है ना। ये कितना आ गया भाई? सात प्लस सात प्लस चार अंडर रूट तीन। वैल्यू हम हमें किसकी निकालनी है? यहाँ पे हमको जो वैल्यू निकालनी है P square minus one, P square minus one divided by P square plus one रख दिया जाए। पी स्क्वायर की वैल्यू है कितनी? सात प्लस चार अंडर रूट तीन माइनस वन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा? सात प्लस चार अंडर रूट तीन प्लस वन। भाई सात में एक घटा लेंगे कितना आएगा? छः आएगा, छः, कोई आवाज आ रही थी, छः बटे चार अंडर रूट तीन, और ये कितना हो जाएगा? आठ प्लस चार अंडर रूट तीन। ऊपर से जो कॉमन है उसे ले लिया जाए, ले लिया कॉमन, ऊपर से हम लेते हैं कॉमन दो, दो ही तो कॉमन है, दो हमने कॉमन ले लिया, ठीक है। तो अब बचा कितना यहाँ पे? दो तैया छः प्लस दो अंडर रूट तीन, नीचे से चार कॉमन ले लो, नीचे से चार कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा भाई चार दूनी आठ प्लस अंडर रूट तीन, काट दिया जाए ये दो आ जाएगा, यानी एक बटे दो आ जाएगा। ऊपर से अंडर रूट तीन कॉमन लिया जाए, अंडर रूट तीन कॉमन ले लिया हमने, कितना बचा? अंडर रूट अगर तीन कॉमन लोगे तो यहाँ पे ब्रैकेट में जो ऊपर जो बचेगा वो कितना बचेगा? अंडर रूट तीन प्लस टू, और नीचे कितना बचेगा? अंडर रूट तीन प्लस टू, दोनों कैंसिल आउट कर दिया जाए, अंडर रूट तीन बटे दो। अच्छा, अंडर रूट तीन बटा दो जो मान होता है वो साइन साठ का होता है, किसका होता है? साइन साठ। तो साइन साठ है होगा थीटा का मान, साइन थीटा, थीटा की जगह पर हम रख सकते हैं साठ, है ना, रखा है हमने ऊपर, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? 98 का जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। चलिएगा 99, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इसे हम नहीं बताएंगे। आपको सीधी सी बात याद रखना है कि tan theta plus sine theta बराबर एम दिया जाए और tan theta minus sine theta बराबर एन दिया जाए, तो M square minus N square की जो वैल्यू होती है वो चार अंडर रूट एम एन होती है, आपको याद होना चाहिए। तो डी ऑप्शन यहाँ पे 99 का करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 100 देखेंगे, यहां पे दिया sine theta plus cosec theta बराबर टू। अब देखिएगा एक कोई ऐसी वैल्यू जिसे सेटिस्फाइड करेगी, हम इसको कन्वर्ट करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन हम कह रहे हैं कन्वर्ट क्यों कर रहे हो? अगर हम यहां पे रख दें कितना, थीटा बराबर 90 अंश रख दिया जाए, रख दिया हमने, तो देखिए इसे सेटिस्फाइड कर रहा है कि नहीं, तो कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा साइन 90 प्लस कॉसेक 90 इक्वल टू टू है, तो ये one plus one equal to two है, तो टू बराबर टू मतलब कि ये सेटिस्फाइड कर रहा है, है ना, सेटिस्फाइड कर रहा है थीटा इक्वल टू नब्बे। तो अब क्या करिए, उठा के रख दीजिए यहाँ पे, तो कितना आ जाएगा, अगर हमें इसकी वैल्यू निकालनी है तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा साइन नब्बे की पावर में कितना 2023 प्लस, और कौशिक नब्बे की पावर में भी रखना है 2023, है ना भाई, ये वन की पावर में 2023 आ जाएगा प्लस वन की पावर में 2023, है ना, कुछ भी रख दो कोई दिक्कत नहीं, वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, पावर में कुछ भी हो उसकी वैल्यू वन ही आएगी, है ना, तो कितना आ जाएगा टू आएगा। बी वाला ऑप्शन सही होगा, यहाँ पे ऑप्शन ये तीन दिया गया था, है ना, एग्जाम में वही दिया गया था आपको, इसकी पावर में तीन, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा बेटा भाई, सौ में बी वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग अगले पार्ट की बात करेंगे, ठीक है। वीडियो आपको कैसे लगी, ये क्लास जो लेक्चर थी आपकी कैसी लगी, आप एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं, है ना। लाइव के कमेंट ना करके आप जब वीडियो खत्म होता है तो वहां पे फीडबैक दे दें, उस वहां पे कमेंट्स करके आप बता सकते हैं कि ये क्लास आपको कैसी लगी। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।